ये है मेरा तीन साल पुराना ग्राफ्टेड मेंगो ट्री जिसे मैंने अपनी चट पर इस कंटेनर में उगाया हुआ है ये दशारी वराइटी का आम है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस समय पूरा प्रेंट धेर सारे आमों से भरा हुआ है तो यदि आप भी मेरी तरह कंटेनर में छट पर धेर सारे आम उगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए आम के स्वात का हर कोई दिवाना है बेशक इसे फनों का राजा यू ही नहीं कहते तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गमले में धेर सारे आम उगाते का सबसे आसान तरीका मैं आपको दो मेथड से आम उगा कर दिखाऊंगा पहले मेथड में आम के सीड से और दूसरे मेथड में आम की ग्राफ्टिंग करने का पूरा तरीका बता कर ग्राफ्टेट पेड में धेर सारे आम भी उगा कर दिखाऊंगा वो भी तीन साल के अपडेट्स के साथ कौनसी वराइटीज गंबले में उगाई जाती है इसकी देख भाल कैसे की जाती है इन सभी की डिटेल्स मिलेगी आपको सिर्फ एक ही वीडियो में तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हेलो एब्रिवन मैं हूँ शिरीश और आप देख रहे हैं बोनसाय एंड गाडनिंग जोन तो पहले मैं आपको बीज से आम का पौधा उगाने का तरीका बताने वाला हूँ इसके लिए आप पूरी तरह से पके हुए आम की गुठली को निकाल कर अच्छी तरह से थोकर साफ कर लीजिए कुछ टिशू पेपर्स को पानी में भिगव कर इसमें गुठली को लपेट लीजिए इस तरह के जिप लॉक पाउच में रखकर सील कर दीजिए आम का बीज अक्चुली इस गुठली की शेल के अंदर होता है तो आप चाहे तो गुठली को खोल कर इसके अंदर से बीज भी बाहर निकाल सकते हैं अब इसे किसी ब्राइट लोकेशन में रख दीजिए आज 10 दिन हो चुके हैं चलिए चेक करके देखते हैं सीड अब जर्मिनेट हो चुका है अब इसे स्वायलेस मीडियम में हुगाएंगे 50% वर्मी कमपोस्ट और 50% कोको पीट को मिला कर थोड़ा गीला कर लीजिए ड्रेज होल्स वाले छोटे कंटेनर में पॉटिंग मिक्स भरके सीड को लगा दीजिए इसमें पानी तबी दीजिए जब मिट्टी सुखने लगे 15 दिन बाद आम का छोटा सा पॉधा निकलाया है अब मैं इसे ऐसी जगा रखूँगा जहां इसे सुबा की 2-3 घंटे की धूप मिल सके आम का हमारा पॉधा 40 दिनों का हो गया है अब मैं इसे बड़े पॉट में 80% गार्डन्स वाइल और 20% कॉम्पोस मिला का ट्रांस्प्लांट कर दूँगा सीड से उगाय हुए आम के पॉधे की ग्रोथ काफी स्लो होती है इस तरह के पॉधे को फल देने लाइक मैचोर होने में 4-5 साल या कभी-कभी उससे भी ज्यादा टाइम लग सकता है लेकिन अगर इसकी ग्राफ्टिंग की जाए तो पॉधा 1.5 साल में ही फ्रूटिंग शुरू कर देता है तो देखते हैं आम के पॉधे की ग्राफ्टिंग कैसे की जाती है दोस्तो ग्राफ्टिंग ऐसी टेकनीक है जिसमें सीट से उगाय हुए पॉधे के निचले हिस्से याने रूट स्टॉक में फल देने वाले बड़े मैचोर ट्री से सायन यदे कलम काट कर जोड़ दिया जाता है और आपने अक्सर नर्सरीज में देखा होगा कि इस तरह के छोटे छोटे ग्राफ्टेट पॉधे में भी बड़े पेड़ों की तरह एक दो साल में ही फल आने लगते हैं सीट से उगाया हमारा आम का ये पौधा आठ महीने का हो गया है मैं इसी प्लांट में ग्राफ्टिंग करने वाला हूँ ग्राफ्टिंग के लिए बेस्ट टाइम मार्ज का महिना और मॉनसून का सीजन होता है अब बड़े पेड़ से कलम ये सायन के लिए ब्रांच सेलेक करना है लाइट ग्रीन पतली और नए पत्टे वाली इस तरह की यंग ब्रांचे ग्राफ्टिंग के लिए ठीक नहीं होती इस तरह की softwood वाली पुरानी ब्रांच जिसमें एकदम dark green पत्तिया हूँ ऐसी ब्रांच कलम के लिए best होती है हमें उतनी ही मोटी ब्रांच लेना है जितना मोटा हमारे उस plant का तना है जिसमें graft जोड़ा जाना है अब एक sharp cutter को alcohol based sanitizer से sterilize कर ले grafting की success के लिए cutter को sterilize करना ज़रूरी है नहीं तो infection से grafting fail भी हो सकती है अब plant को 3-4 इंच उपर से sterilize sharp blade लेकर इस तरह से तिर्षा कट कर लीजिए कलम को भी ठीक इसी तरह से कट कर लीजिए अब दोनों को आपस में इस तरह से जोड़ना है कि root stock के बीच का dark हिस्सा पौधे के बीच के हिस्से के ठीक उपर जुड़ जाए इसे splice cutting method कहते है दोनों को आपस में जोड़कर grafting tape या फिर इस तरह के cello tape से अच्छी तरह से tight बान दीजिए अगर यह जरा भी lose रहेगा तो grafting खराब हो सकती है इसलिए इसे tightly lapate कर waterproof कर दीजिए grafted part पर पानी नहीं डलना है पानी गमले में हमेशा side से दीजिए अब इसे bright semi shade area में रखिए यह है result 25 दिनों बाद का हमारी grafting successful हो गई है और इसमें नए shoots आने लगे है 2-3 महिने बाद जब plant settle हो जाएगा तो मैं इसे 20 इंच के गमले में transfer कर दूँगा अगले season से ही इसमें flowering होने लगेगी मगर 2-3 साल तक इस पर आने वाले सभी फूलों को हटा देना है ताकि plant अच्छी तरह से growth कर सके 2-3 साल की growth के बाद grafted plant कुछ इस तरह का हो जाएगा ये मेरा पुराना grafted mango tree है धाई साल पहले मैंने इसकी grafting दशेरी आम variety की कलम से की थी दशेरी, Thailand variety, 12-80 variety और आमरपाली container में उगाने के लिए सबसे best varieties होती है इन सभी varieties के grafted पौदे आपको आपके आसपास की किसी भी बड़ी नरसरी पर आसानी से मिल जाएंगे मैंने इसे इस grow bag में उगाया था अब इसे बड़े container में transfer करेंगे अच्छी fruiting के लिए कम से कम 20 inch या उससे बड़ा container best होता है अगर आप इसे छोटे गमले में उगाएंगे तो इसमें बहुत कम या हो सकता है शायद फल आए ही नहीं मैं इस 24 inch चोले और 16 inch गहरे plastic fruit crate से बने container में इसे transfer करूँगा fruit crate से इस तरह के container बनाना सीखने के लिए उपर दिख रहा है आई बटन पर क्लिक कीजिए वीडियो के लिंक भी में description box और pin comment में दे रहा हूँ अगर आप आम का पेड गमले में लगा रहे हैं तो आपको well-drained और nutrition से भरपूर मिट्टी के ज़रुवत होगी आम के लिए best potting mix बनाने के लिए आपको चाहिए garden soil 50% वर्मी कंपोस्ट या अच्छी तरह से सडी होई गोबर की खा 30% कोकोपीटिया रिवर सेंट 20% और दो मुठी नीम खली powder potting soil को कंटेनर में भरके आम के पेड को transplant कर दीजिए हमें इसके root ball को बिल्कुल disturb नहीं करना है किसी भी grafted पौधे को मिट्टी में लगाते समय हमेशा ध्यान रखिए कि ग्राफ्टिंग वाला हिस्सा मिट्टी में नहीं दबे वरना पौधा खराब हो जाएगा अब इसमें भरपूर पानी दीजिए आम एक tropical tree है इसलिए इसे अच्छी तरह से फलने फूलने के लिए धेर सारी धूप की जुरूत होती है इसलिए इसे हमेशा ऐसी जगह पर रखे जहां 6-8 घंटे धूप मिल सके आज 23 फरवरी है और हमारे आम के पेड़ में flowering शुरू हो गई है इसमें काफी सारी नई birds निकल आई है याने अभी इसमें और भी ज्यादा flowering होगी दोस्तों आज 22 मार्च है इस प्लांट पर कुछ दिनों पहले बहुत सारे फूल आये थे लेकिन उन में से ज्यादा तर जड़ गए और इस समय पेड़ पर कुछ 14-15 छोटे छोटे आम बनने लगे है फ्रूटिंग शुरू होते ही दो मुठी पर स्कॉयर फीट के हिसाब से अच्छी तरह से सड़ी हुई गोबर की खाट डाल कर उपर की सर्फेस को हलका लूज कर लीजिए इसी तरह हर तीन महिने में एक बार खाट दीजिए आज है 18 एप्रिल और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस समय इस पर धेर सारे आम लगे हुए है सभी आम मैचौर होने लगे है फ़लों के वजन से ब्रांचेस तूटना जाएं इसलिए मैंने इन्हें बैंबू स्टिक से सपोर्ट दे दिया है तीन महीने पहले हमारे इस ग्राफ्टेट मैंगो ट्री में फ्लावरिंग शुरू ही थी और जैसा कि आप देख सकते हैं कि फिलहाल सारे मैंगो बचोड हो गए हैं और हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है जैसे ही आमो का कलर डार्क ग्रीन से हलका सा यलो इश होना शुरू हो जाए समझ लीजिए अभी हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है तो चलिए इन मैंगो को हार्वेस्ट करते हैं करते हैं खुभी है तो चलिए एच करते ही जाए तो चलिए व दो को हार्वेस्टिंग युवड़ो हो जाए मैंने सभी आम हार्वेस्ट कर लिये हैं फिलाल ये हार्ड है और पूरी तरह से पके नहीं है इन्हें पकाने के लिए न्यूस पेपर में अच्छी तरह से कवर कर दीजे सभी आम को पेपर में लपेट कर किसी बड़े बॉक्स में रखकर हफते से 10 दिन के लिए बंद करके रख दीजे पेपर से मिलने वाली गर्माहट के कारण आम कुछ दिनों में पक जाएंगे आठ दिनों बाद कुछ आम पक चुके हैं इन में से सबसे बड़े और सबसे मेचौर वाले आम सबसे पहले पकते हैं देखिए ये कितना फ्रेश और जूसी है इसमें से पके आम की घजब की महका रही है दशारी वराइटी के आम का पल्प येलो की जगह हलका औरिंजिश कलर का होता है अब जरा इसे टेस्ट करके देखें यकीन मानिये दोस्तों इतना मीठा, जूसी, फ्रेश और टेस्टी आम सच मुझ मैं पहली बार टेस्ट कर रहा हूँ तो दोस्तों इस वीडियो से आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा और भी नए-नए अपडेट्स के लिए मेरे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज को फॉलो कीजिए लिंक आपको डिस्रिप्शन बॉप्स और पिंट कॉमेंट में मिल जाएगा तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बता है वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें मेरे इस चैनल को प्लीज सबस्क्राइब जरूर करें नए-नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग एंड कीवां गार्डनिक